वेजिटेबल वेस्ट वगैरह, यानी ये सारे वेस्ट आपके जिसमें जिसमें ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट है उन सारे वेस्ट का मिक्सचर होता है ये आपका कंपोस्ट। इन सारे ऑर्गे-, ये सारे जो वेस्ट है जिसमें ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट है उन सबको डिकम्पोज किया जाता है, तब जाके तैयार होता है आपका कंपोस्ट। अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं वर्मी कंपोस्ट। तो व-, कंपोस्ट और वर्मी कंपोस्ट में क्या डिफरेंस है? तो वर्मी कंपोस्ट हम किसे कहेंगे? The degradation of organic waste through the consumption by the earthworm is called vermicompost. जो आपके ऑर्गेनिक वेस्ट अर्थवॉर्म जो कंज्यूम करेंगे, यानी कि इस बार जो है डिकम्पोजिशन जो है किसके थ्रू हो रहा है, कौन कंज्यूम करके कर रहा है, उसे डिग्रेड कौन ख़त्म कर रहा है, अर्थवॉर्म। तो अर्थवॉर्म को हम लोग फ्रेंड्स ऑफ फार्मर भी कहते हैं, किसान का दोस्त। तो ऐसा क्यों कहते हैं? तो ये जो आपका जो अर्थवॉर्म है ये वर्मी कंपोस्ट बनने में हेल्प करता है, इसलिए इसे हम किसान का जो है वो फ्रेंड कहते हैं, क्योंकि वर्मी कंपोस्ट जो है वो तैयार हो रहा है और वर्मी कंपोस्ट क्या करेगा, सॉइल को फर्टाइल करेगा और फर्टाइल सॉइल जो है वो किसी भी क्रॉप का प्रोडक्शन के लिए वो बहुत ही अच्छा है, तो इसलिए इसे हम फ्रेंड ऑफ फार्मर्स कहते हैं। तो वर्मी कंपोस्ट कैसे तैयार हो रहा है? तो जो ऑर्गेनिक वेस्ट होते हैं उन्हें ये क्या करता है, अर्थवॉर्म जो है वो कंज्यूम कर लेते हैं और उसके बाद ये आपका जो अर्थवॉर्म से जो आपका ये, ये तैयार होता है, तो जो मैन्योर तैयार हो रहे अर्थवॉर्म के थ्रू, तो उस, उसे हम कहेंगे वर्मी कंपोस्ट। और इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं वर्मी कंपोस्टिंग, क्योंकि इस बार जो है ऑर्गेनिक वेस्ट का डिग्रेडेशन जो है अर्थवॉर्म के थ्रू हो रहा है, तो इस प्रोसेस को ही हम कहेंगे वर्मी कंपोस्टिंग। और जो मैन्योर तैयार हुआ इस मैन्योर को हम लोग क्या कहेंगे, वर्मी कंपोस्ट। तो ये था आपका कि फार्म यार्ड मैन्योर किसे कहेंगे, कंपोस्ट किसे कहेंगे और वर्मी कंपोस्ट हम किसे कहेंगे। Earthworm used in vermicomposting are Dichogaster boolani and Dravida willisii. ये जो दोनों आपके नेम यहाँ पे मेंशन किए गए हैं ये अर्थवॉर्म का है। तो अर्थ, ये दो, ये दो तरह के अर्थवॉर्म जो है वो वर्मी कंपोस्टिंग में यूज़ किए जाते हैं। अब नेक्स्ट है आपका ग्रीन मैन्योर। तो ग्रीन मैन्योर हम किसे कहेंगे? तो आपके जब प्लोइंग होता है तो प्लोइंग करने से पहले आपका यहाँ पे क्या होता है कि जब हम लोग सीड को जो हम लोग सीड सोइंग करते हैं तो सीड सोइंग करने से पहले, सीड डालने से पहले उस सॉइल में हम लोग क्या करते हैं कि जो आपके ग्रीन मैन्योर क्रॉप्स होते हैं, उस ग्रीन मैन्योर क्रॉप्स को हम लोग आपका सीड सोइंग से पहले ही उस फील्ड से रिमूव कर लेते हैं। उस फील्ड में जितने भी आपके इस ग्रीन मैन्योर क्रॉप्स जैसे कि आपके सनहेम्प, हॉर्स ग्राम, गुअर, कॉपी, ये सारे जो है ग्रीन मैन्योर क्रॉप्स होते हैं। इन्हें क्या करते हैं हम लोग, क्या करते हैं, इन्हें रिमूव कर लेते हैं और उसके बाद इसे हम लोग क्या करते हैं, उसी सॉइल के साथ हम लोग मिक्स करके एज अ मैन्योर उस सॉइल में हम लोग ऐड करते हैं। तो ये ग्रीन मैन्योर जो है वो सॉइल के साथ मिक्स होकर ये सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ा देता है। और ये कौन से न्यूट्रिएंट्स को ऐड करेगा सॉइल में? नाइट्रोजन, फास्फोरस, ये दो आपके जो एसेंशियल एलिमेंट्स हैं और कुछ ऑर्गेनिक मैटर को भी ये आपके सॉइल में ऐड करते हैं। तो ये क्या थे कि ये आपका ग्रीन मैन्योर क्रॉप्स ही था जिसे हम लोग क्या किए, सॉइल के साथ ही मिक्स करके एज अ हम लोग मैन्योर ऐड किए ताकि जो है आपका क्रॉप का फास्ट ग्रोइंग हो सके। तो ये काम हम लोग क्या करते हैं, सीड डालने से पहले करते हैं। उसके बाद हम लोग प्लोइंग और लेवलिंग कर देते हैं पूरे सॉइल को और तब जाके हम लोग सीड डालते हैं। तो उसके बाद जो क्रॉप जो है वो तेज़ी से ग्रो करता है क्योंकि उन्हें क्या मिल रहे हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस और ऑर्गेनिक मैटर। तो ये प्रोवाइड करता है आपका ग्रीन मैन्योर। तो ये हमने बात किया मैन्योर्स के बारे में कि मैन्योर हमने कहा, तो जितने भी हम लोग ये जो टाइप्स पढ़े मैन्योर के, तो सब में एक चीज़ कॉमन था कि मैन्योर जो है वो कहाँ पे प्रिपेयर किया जा रहा है, लैंड में, आपके ओपन फील्ड में। जबकि फर्टिलाइज़र्स जो होते हैं ये आपका केमिकल्स होता है जिसे हम लोग कहाँ मैन्युफैक्चर करते हैं, फैक्ट्रीज में। मैन्योर लैंड में प्रिपेयर किया जाता है, फर्टिलाइज़र्स फैक्ट्रीज में प्रिपेयर किए जाते हैं। मैन्योर के कंपैरिजन में फर्टिलाइज़र्स में जो है आपका हाई, बहुत ज़्यादा हाई रिच न्यूट्रिएंट प्रेजेंट होते हैं। कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होते हैं? नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम। क्योंकि फर्टिलाइज़र्स जो है वो आपका केमिकल्स होते हैं, फैक्ट्रीज में बनाया जा रहा है, तो इसमें हम लोग जो है न्यूट्रिएंट्स को ऐड करते हैं कि वैसा ही, वैसा चीज़ों को ही हम ऐड करेंगे ताकि वो नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम प्रोवाइड करे। और नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम जो है प्लांट्स को लार्ज अमाउंट में चाहिए होता है अपने ग्रोथ के लिए। तो ये लार्ज अमाउंट में ये न्यूट्रिएंट्स कौन सप्लाई कर रहा है? फर्टिलाइज़र्स।
लेकिन फर्टिलाइज़र्स का कुछ डिसएडवांटेज भी है। अगर फर्टिलाइज़र्स यहाँ पे देख रहे हैं कि मैन्योर के कंपैरिजन में फर्टिलाइज़र ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स दे रहा है और इसमें क्रॉप्स जो है वो ज़्यादा फास्ट ग्रो करते हैं, तो फर्टिलाइज़र्स का कुछ डिसएडवांटेज भी है। जहाँ पे कुछ फ़ायदा होता है वहाँ पे कुछ नुकसान भी होते हैं। तो फर्टिलाइज़र्स का क्या डिसएडवांटेज है? तो फर्स्ट फर्टिलाइज़र्स का एक्सेसिव यूज़ जो है लंबे समय तक सॉइल की फर्टिलिटी को डैमेज कर सकता है। और सेकंड डिसएडवांटेज ये है कि फर्टिलाइज़र्स आखिर है क्या? केमिकल्स हैं जो आपके फैक्ट्रीज में प्रिपेयर किए जाते हैं। तो ये जो आपके केमिकल्स के बने हुए होते हैं, तो जब हम लोग सॉइल में फर्टिलाइज़र्स ऐड करते हैं, उसके बाद जब हम उसमें वाटरिंग करते हैं, जब पानी डालते हैं, तो वो वाटर की में डिज़ोल्व हो जाता है और उसके बाद ये वाटर के थ्रू जो है वो फ्लो करके किसी न किसी वाटर बॉडीज़ में जाकर मिलते हैं और वाटर को ये पॉल्यूट करता है। तो वहाँ के आपके एक्वेटिक लाइफ वो आपके इफ़ेक्ट होंगे। तो ये आपका कुछ फर्टिलाइज़र्स का जो है डिसएडवांटेज भी होता है।